खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP news को सब्सक्राइब कीजिए।
और अब हम शुरुआत करने जा रहे हैं ABP news मुहिम की। हर साल की तरह मुंबई में बारिश हुई और मुंबई इस साल भी हर साल की तरह डूब गई। देखिए, करोड़ों खर्च होते हैं मुंबई की साफ सफाई रखरखाव में, लेकिन बारिश होते ही करोड़ों रुपए बारिश के नाले के पानी के साथ बह जाते हैं, क्योंकि मुंबई को इस लायक बनाया ही नहीं गया कि मुंबई जरा सी भी बारिश को झेल सके। ABP news की आज यही मुहिम है कि मुंबई बारिश क्यों नहीं झेल सकती। बारिश से निपटने के इंतजाम पूरे देश में गड़बड़ है। मध्य प्रदेश का नीमच हो, गुजरात का वलसाड़ हो, सबकी कहानी बिल्कुल एक जैसी। लेकिन कम से कम मुंबई के इंतजाम तो बेहतर हो सकते हैं ना, क्योंकि देश की औद्योगिक राजधानी मुंबई है, जिसे कभी शंघाई बनाने का सपना देखा गया था। अरबों का कारोबार करने वाले मुंबई में रहते हैं। अरबों की बॉलीवुड इंडस्ट्री, अरबों का शेयर बाजार, सब मुंबई में। लेकिन बारिश की चंद बूंदें पूरे शहर को ठप कर देती हैं। ये मुंबई के अलग अलग इलाकों का हाल आप देख रहे हैं। Wadala, Marine Drive, Marine Lines, Palghar, Matunga, ये अलग अलग इलाके मुंबई के बारिश में किस तरीके से डूबे नजर आते हैं। वो मुंबई जो कभी थकती नहीं, कभी रुकती नहीं, बारिश में डूबती जरूर है और डूबकर तैरना मुंबई की किस्मत बन जाता है हर Monsoon के मौसम में। इस बार भी कहानी वही है, पानी में डूब रही है मुंबई और इसी को लेकर ABP news की ये मुहिम। अब ये तस्वीरें देखिए आप, किस तरीके से साल दर साल वही कहानी, दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार सोलह, दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार अठारह और ये लाइव तस्वीरें। अगर मैं ये साल हटा दूं और सीधी तस्वीरें आपको दिखाऊं तो आप ये तय नहीं कर पाएंगे कि ये इस बार की तस्वीरें हैं या पिछले सालों की तस्वीरें हैं, क्योंकि मुंबई की हर साल की कहानी बिल्कुल वही है, कोई तब्दीली नहीं आती, जरा सी तस्वीर नहीं बदलती। हर साल Monsoon के मौसम में इसी तरीके से डूबती और तैरने को मजबूर नजर आती है मुंबई। तो मुंबई में आफत की बारिश और ABP news क्योंकि मुहिम लेकर आया आपके सामने, ऐसे में हमारे कुछ सवाल मुंबई की इस हालत को लेकर है। इन सवालों पर आप गौर कीजिए। देखिए, ABP news के सवाल हैं, मुंबई क्यों बारिश झेल नहीं सकती? ये सवाल इसलिए ज्यादा बड़ा हो जाता है क्योंकि सबसे ज्यादा टैक्स देने वाली मुंबई ही है। बी एम सी बारिश के आगे लाचार हो जाती है या फिर ये बी एम सी की लापरवाही है। बदइंतजामी के जिम्मेदारों पर एक्शन क्यों नहीं लिया जाता, ये अपने आप में बड़ा सवाल है। सबसे ज्यादा टैक्स देने वाला शहर हर साल हर बारिश में क्यों डूब जाता है?
बी एम सी फेल है अगर, तो फिर कोई दूसरा इंतजाम क्यों नहीं किया जाता? कब तक बी एम सी भरोसे बैठा रहे मुंबई शहर और बंधक बनता रहे हर बारिश में? अब दिखाते हैं आपको मुंबई के रास्तों, मोहल्लों, सोसाइटीज का हाल क्या है। जितेंद्र दीक्षित जो हैं वो परेल इलाके में पहुंचे। भारी जल जमाव इस इलाके में। दक्षिण मुंबई को पूर्वी मुंबई से जोड़ने वाला रास्ता भी पूरी तरीके से पानी से भरा हुआ नजर आया। रिपोर्ट देखिए आप।
मुंबई में शुक्रवार से जो भारी बारिश का दौर शुरू हुआ है वो आज चौथे दिन यानी कि सोमवार तक जारी है। शुक्रवार को जो बारिश शुरू हुई थी उस पहली ही बारिश में मुंबई का जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया था और शहर के तमाम इलाकों में, चाहे वो ईस्टर्न सबब हो, वेस्टर्न सबब हो या फिर दक्षिण मध्य मुंबई का इलाका हो, तमाम इलाकों में पानी भर गया था। शनिवार और रविवार के दिन भी भारी बारिश हुई थी, लेकिन इस वजह से लोगों को ज़्यादा तकलीफ नहीं हुई क्योंकि ये छुट्टी के दिन थे, कई दफ्तरों में हाफ डे था, स्कूल कॉलेज बंद थे। लेकिन आज पहला वर्किंग डे है और आज के दिन हम देख रहे हैं कि आज जो है कई इलाकों में जलजमाव हुआ है, जिसकी वजह से पूरे शहर में ट्रैफिक की आवाजाही पर असर पड़ा है। हम इस वक्त मध्य मुंबई के परेल इलाके में हैं और परेल में हम देख सकते हैं कि किस तरह से ये सड़क ये सड़क दादर के हिंदमाता को परेल से जोड़ती है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये पूरी सड़क जो है नदी के तौर पर परिवर्तित हो गई है और वाहन जो है बीच में अटके पड़े हैं और जो फ्लाईओवर से जो उतरने वाला ट्रैफिक है वो आप देख सकते हैं कि वो पूरा ट्रैफिक जो है ब्लॉक है और एक तरफ धीमी रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। कई वाहन भी आप आगे देखेंगे कि पानी में जाकर फंस गए हैं, जिनके साइलेंसर में पानी गया है तो आगे वो वाहन नहीं बढ़ पा रहे हैं। आज जो बारिश का ज्यादा जोर है वो दक्षिण और मध्य मुंबई के इलाकों में ज्यादा देखा जा रहा है। माटुंगा का इलाका है, परेल का इलाका है, दादर हिंदमाता का इलाका है, किंग सर्कल का इलाका है। इन इलाकों में ज्यादा आज बारिश हुई है, इन इलाकों में जलजमाव ज्यादा नजर आ रहा है। Jitendra Dikshit, A B P news, Mumbai.
Parel से आपने रिपोर्ट देखी जितेंद्र दीक्षित की। सायन की तस्वीर अब मैं आपको दिखाती हूं। देखिए, सायन और माटुंगा स्टेशन के बीच जो रेलवे ट्रैक है वो भी पूरी तरीके से पानी में डूब गया है।
बीती रात से हो रही लगातार बारिश ने सप्ताह के पहले दिन के मुंबईकरों की शुरुआत खराब कर दी। हम इस वक्त सायन रेलवे स्टेशन की नज़दीक की तस्वीरें आपको दिखाते हैं। मुंबई की लाइफलाइन कही जाने वाली लोकल ट्रेनें खासा प्रभावित हुई हैं। बीती रात से ही मुंबई में लगातार तेज बारिश हो रही है। कई निचले इलाकों में पानी भर गया है। कई स्टेशन के प्लेटफॉर्म के नज़दीक तक पानी आ गया है। ट्रैक पर पानी होने से जो रेलवे की रफ्तार है वो धीमी हो गई है। इन तस्वीरों को देखकर आप अनुमान लगा सकते हैं कि मुंबई की लाइफलाइन, मुंबई की रफ्तार कितनी धीमी हो गई है। एक के बाद एक आपको लोकल ट्रेनें नजर आएंगी। ये मुंबई के छत्रपति शिवाजी टर्मिनस यानी दक्षिण मुंबई की तरफ जाने वाली लोकल ट्रेनें हैं जो कि पच्चीस से तीस मिनट की देरी से चल रही हैं। इसकी वजह है कि सायन स्टेशन के नज़दीक ट्रैक पर पानी भर गया है और इसी वजह से रेल की रफ्तार धीमी हो गई है। इतना ही नहीं, मुंबई के वेस्टर्न रेलवे लाइन में चर्चगेट और मरीन लाइन स्टेशन के बीच एक ओवरहेड वायर टूट जाने से भी रेल सेवा प्रभावित हुई है और वहां पर मरम्मत का काम होने के बाद जो ट्रेन सेवा शुरू होगी उससे भी रेल सेवा प्रभावित होगी। करीब काफ़ी देरी से ये ट्रेनें चल रही हैं। अगर बात करें मुंबई के सेंट्रल रेलवे लाइन की तो यहाँ पर पच्चीस से तीस मिनट की देरी से ट्रेनें चल रही हैं। इसकी वजह है कि पानी भर गया है और इस पानी को निकालने के लिए आप देखें तो बी एम सी के कर्मचारी मशक्कत कर रहे हैं। ये जो पंप आउट स्टेशन बनाया गया है इसकी मदद से जो पानी जमा हो गया है उसे निकालने की कोशिश की जा रही है और कई घंटों के लगातार काम करने के बाद कुछ हद तक यह जो पानी है उसे ट्रैक से हटा दिया गया है। आ, आपने एक तरफ की तस्वीर देखी, ये देखिए पुल के दूसरी तरफ भी आपको एक ही ट्रैक पर एक के पीछे एक लोकल ट्रेनें नजर आएंगी। तो मुंबई की लाइफलाइन लोकल ट्रेनें देरी से चल रही हैं, चाहे सेंट्रल रेलवे लाइन हो या फिर वेस्टर्न रेलवे लाइन हो, दोनों ट्रैक पर काफ़ी देरी देखी जा रही है। इसके अलावा अगर बात करें सड़क यातायात की तो सुबह से ही बहुत लोग एहतियातन अपनी गाड़ियां नहीं निकाल रहे हैं। कुछ जगहों पर जहां हिंदमाता या किंग सर्कल, सायन जैसे इलाकों में पानी भरा है वहां पर ट्रैफिक को डाइवर्ट कर दिया गया है। अगर विमान सेवाओं की बात करें तो विमान के आगमन और उड़ान में करीब पच्चीस मिनट की देरी देखी जा रही है। इसकी वजह है कि मुंबई में बीती रात से लगातार तेज बारिश हो रही है और सुबह से भी बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने चेतावनी दी है कि अगले चौबीस घंटे में मुंबई और आसपास के इलाकों में लगातार तेज मूसलाधार बारिश होती रहेगी। कैमरामैन सचिन शिंदे के साथ मृत्युंजय सिंह, ABP news, मुंबई।